Hello दोस्तों, welcome to Filmo ki Baatein. आज हम बात करने वाले हैं Moon Knight Episode three के रिलीज डेट के बारे में और इसके प्रोमो का करेंगे हम इस वीडियो में रिव्यू। हमारा ये सफ़ेद पोशाक वाला हीरो सफ़ेद ही क्यों पहनता है? क्योंकि ये रिप्रेजेंट करता है चांद के रोशनी को। एपिसोड टू के बाद इजिप्शियन देवता खोंशु हमारे हीरो को पहुंचा देता है कायरो में, और कायरो में पहुंचते ही वो जाता है एक मंदिर में और उसे वहाँ एक लेडी पूछती है कि तुम्हें सच में कुछ भी याद नहीं, और वहाँ पे मिलती है उसे एक ममी। आपने पुरानी the mummy movies देखी ही होगी, लोगों को वो काफ़ी पसंद आई थी। उसी तरह की ममी उसे एपिसोड में दिखती है। वहाँ पहुंच जाता है हमारा विलन हैरो, हाथ में गोल्डन स्कैरब लेके, क्योंकि वो स्कैरब से ढूंढ रहा है मृत्यु की देवता एमिट को। और जैसे ही हैरो उसे जगाएगा उसका पूरी दुनिया पर कब्जा हो जाएगा। एपिसोड थ्री के प्रोमो में हमें नजर आ रही है मार्क स्पेक्टर की लाइला। लाइला उसे साथ देने में कैरो तक पहुंच जाती है। अभी तक हमें यह नहीं बताया गया है कि लाइला और मार्क कब मिले, इनकी शादी कब हुई, इन सारे बातों के जवाब हमें बिल्कुल नहीं मिले। और एक नया पंगा इसमें ऐड हो गया है, बेचारा स्टीवन इसमें बताया गया है पागल खाने में। पागल खाने में स्टीवन कैसे पहुंच जाता है? क्या मार्क उस पर फिर से हावी हो जाता है? पूरे सीजन में मुझे लगता है स्टीवन की तो लगने वाली है। स्टीवन जिसका किरदार हमारा ऑस्कर इसाक निभा रहे हो, वो काफ़ी बेहतरीन एक्टर है और जाने माने एक्टर है, और ये वो किरदार बहुत ही बेहतरीन तरीके से निभा रहे हैं। आपको एपिसोड थ्री देखने को मिलने वाला है तेरह अप्रैल को, तो देखना ना भूले। एपिसोड पहले और दूसरे का रिव्यू मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले।